दरभंगा एरपोर्ट से उडान भरने वाले यात्रियों के लिए एक नई खुशी की ख़बर सामने आ रही है एरपोर्ट अथरिटी ओफ इंडिया ने दरभंगा एरपोर्ट पर एप्रन में फ्लड लाइटिंग लगाने के लिए टेंडर्स जारी कर दिया है एप्रन में फ्लड लाइटिंग लगाने का मतलब क्या होता है हम आपको समझाते हैं दरअसल दरभंगा एरपोर्ट पर फिलहाल दिन में ही विवानों की लेंडिंग और टेक अफ करने की व्यवस्ता है सूर्यास्त होने के पहले ही इस एरपोर्ट पर विवानों की आवाजा ही बंद हो जाती है दरभंगा एरपोर्ट पर यात्रियों की लगतार बढ़ती संख्या को देखते हुए यहां नाइट लेंडिंग की काफी समय से मांग की जा रही है एरपोर्ट ऑथरिटी ओफ इंडिया ने दरभंगा एरपोर्ट पर नाइट लेंडिंग के लिए दो कदम आगे बढ़ाये हैं पहला तो यह कि दरभंगा एरपोर्ट पर एरोड्रम ग्राउंड लाइटिंग सिस्टम यानि एजियल लगाने का काम चल रहा है जो अब आखरी चरण में है और दूसरा जिसकी हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं एपरन पर फ्लर्ड लाइटिंग लगाने की प्रक्रिया एरपोर्ट ऑथरिटी ओफ इंडिया ने ये जो टेंडर जारी किया है इसकी आखरी तारीख 28 फरवरी है उमीद की जा रही है कि एपरन पर फ्लर्ड लाइट लगने के बाद दरभंगा एरपोर्ट पर नाइट लैंडिंग की सुवधा मिल जाएगी Airport Authority of India ने दरभंगा एरपोर्ट के एपरन पर जो flood light लगाने का tender जारी किया है वो 84,79,000 रुपय का है फिलाल दरभंगा एरपोर्ट पर दिन में ही विमान आवागमन करते हैं इसकी वज़ा से एपरन पर विमान खड़े नहीं होते हैं चुकि फिलाल दरभंगा एरपोर्ट पर रात में विमानों का आवागमन नहीं होता है यहां दिन में ही विमान आते जाते हैं इसलिए इसके एपरन पर विमान खड़े करने की जरूरत नहीं पड़ती है जब एपरन पर फ्लड लाइट लग जाएगी तो यहां रात में भी विमान खड़े होंगे और यहां से 24 घंटे आवागमन की दिशा में ये एक बड़ा कदम साबित होगा आठ नौमबर 2020 को उडानी योजना के तहद शुरू हुए दरभंगा एरपोर्ट ने कई किर्तिमान गड़े हैं इसने देश के कई कॉमर्सियल बड़े एरपोर्ट को पचार कर अववल हस्तान हासिल किया है इसको देखते हुए एरपोर्ट आथरेटी ओफ इंडिया ने इस एरपोर्ट के स्थाई टर्मिनल के लिए भवन बनाने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है इसके लिए दर्भंगा जिलाप शासन को 78 एकर जमीन का अधिगरहन करना है और इसके भवन निर्मान के लिए पैसे भी जारी कर दिये गए हैं इलाके के लोग और जन परतिनिधी दर्भंगा एरपोर्ट को अंतराष्ट्री एरपोर्ट का दर्जा दिलाने की लगातार मांग करते रहे हैं इसको लेकर यहां यात्री सुविधा बढ़ाने की प्रक्रिया लगातार चल रही है अब एप्रन पर फ्लड लाइट लगाने का टेंडर एरपोर्ट ऑथरिटी ओफ इंडिया की ओर से इसी दिशा में एक बढ़ा इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दर्भंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और बैने कामी तांजीम न्यूज पेपर दर्भंगा पचास वर्षों से आपका विश्वासी दूबे क्लीनेग अपने उत्कृष्ट सेवाओं के लिए कई राष्ट्रिये और अंतिराष्ट्रिये अवार्डों से सम्मानेद गुप्त रोग एवं चर्म रोगों का सफल इलाज मी संतान दमपत्ती एक बार अवश्य मिलें दूबे क्लीनेग सुभाश मार्केट लंगर टोली चुराहा पटना आप नहीं नहीं से संतानने कर आप खल को वाने करत दूए्ट स्ट्रिये और दन्तिया आप जल को एबस्वाशने हैं